नमस्ते छात्रों, हमारे YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चन्हूदङो नगर का इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, चन्हूदङो नगर है, यह सिन्धु घाटी सभ्यता का एक नगर है और सिन्धु घाटी सभ्यता में के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ा भी है। और जो सिन्धु घाटी सभ्यता के जो पाँच छः नगर हैं जो विकसित अवस्था में मिले हैं उनके बारे में भी हमने पढ़ा है, जैसे कि आपका मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, लोथल है, कालीबंगा है, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया है। अब हम देखते हैं चन्हूदङो। तो चन्ह चन्हूदङो के बारे में पढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियो देखने को मिले। तो चलिए पढ़ते हैं चन्हूदङो के बारे में। तो देखिएगा, चन्हूदङो है यह सिन्धु घाटी सभ्यता के नगरीय झुक्कर चरण से संबंधित एक पुरातत्व स्थल है। अर्थात जो झुक्कर चरण मतलब सिंधु सभ्यता के बाद का समय, ठीक है ना। और सिन्धु घाटी सभ्यता इसका काल क्या था? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व। और आपका जो सिन्धु घाटी सभ्यता है आधे ऐतिहासिक काल का पार्ट है। आधे ऐतिहासिक काल कौन सा काल था? जिसमें पुरातात्विक और लिखित दोनों साक्ष्य मिले हैं, जिसके लिखित साक्ष्य पढ़े नहीं गए, ठीक है ना। अब देखिएगा, जो चन्हूदङो है यह है पाकिस्तान के सिंध प्रांत के मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। चन्हूदङो की पहली बार खुदाई मार्च 1930 ईस्वी में एन जी मजुमदार ने करवाई थी और उसके बाद की खुदाई 1935-36 में अर्नेस्ट जॉन हेनरी मैके के नेतृत्व में करवाई गई। तो चन्हूदङो की जो चन्हूदङो की पहली बार जो खुदाई है वह किसने करवाई थी? एन जी मजुमदार ने 1930 में और बाद में 1935 और 36 में अर्नेस्ट जॉन हेनरी मैके के नेतृत्व में यहाँ की खुदाई करवाई गई थी। चन्हूदङो के निचले स्तर से सैंधव संस्कृति के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर हड़प्पाई सभ्यता के अलावा प्राक हड़प्पा संस्कृति के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। ये प्राक हड़प्पा क्या था? ये था आपकी हड़प्पा सभ्यता या सिन्धु घाटी सभ्यता से पहले का काल। तो चन्हूदङो यहाँ से हड़प्पा काल और हड़प्पा से भी पहले के काल के साक्ष्य भी यहाँ से मिले हैं। यह स्थल सीप, मनके, मुद्रा तथा अस्थि बनाने का प्रमुख केंद्र था।
यहाँ की मुख्य सड़क 7.6 मीटर चौड़ी थी तथा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के समान ही यहाँ सड़क के दोनों ओर घर बनाए गए हैं। मकान पक्की ईंटों के बनाए गए थे। घरों में नालियाँ होती थी। यहाँ से मटका बनाने की एक भट्टी तथा एक कारखाना भी मिला है। इन सब बातों से अनुमान लगाया जा सकता है कि चन्हूदड़ो एक औद्योगिक नगर था। तो सिंधु घाटी सभ्यता का ऐसा नगर जो औद्योगिक नगर था वो है चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो नामक स्थान पर मुहर एवं गुड़ियों के निर्माण के साक्ष्य भी मिले हैं। यहाँ पर सैंधवकालीन संस्कृति के अलावा प्राक हड़प्पा संस्कृति और झुक्कर संस्कृति या इसको झांगर संस्कृति भी बोल सकते हैं, इसके अवशेष भी मिले हैं। तो ऐसा स्थल जहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता से पहले का समय अर्थात प्राक हड़प्पा संस्कृति और सैंधवकालीन संस्कृति और झुक्कर संस्कृति अर्थात बाद की संस्कृति, इन तीनों के साक्ष्य चन्हूदड़ो से प्राप्त हुए हैं। चन्हूदड़ो से किलेबंदी के साक्ष्य नहीं मिले हैं। यहाँ से प्राप्त अन्य अवशेषों में अलंकृत हाथी एवं कुत्ते द्वारा बिल्ली का पीछा करते हुए पदचिन्ह प्राप्त हुए हैं। सौंदर्य प्रसाधनों में प्रयुक्त लिप, लिपस्टिक के अवशेष भी यहाँ से मिले हैं। तांबे और कांसे के औजार और सांचों के भंडार यहाँ से प्राप्त हुए हैं। इनसे ये स्पष्ट होता है कि मनके बनाने, हड्डियों की वस्तुएं, मुद्राएं बनाने आदि की दस्तकारियां यहाँ प्रचलित थी। वस्तुएं निर्मित व अर्धनिर्मित दोनों रूप में पाई गई, जिससे यह आभास होता है कि यहाँ पर मुख्यतः दस्तकार और कारीगर लोग रहते थे। चन्हूदड़ो से प्राप्त एक पात्र में जला हुआ एक कपाल मिला है। चन्हूदड़ो से मनके बनाने का कारखाना प्राप्त हुआ है। और वर्तमान में हड़प्पा सभ्यता, तो हड़प्पा सभ्यता कौन सी सभ्यता थी? सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम था हड़प्पा सभ्यता। इसका सबसे बड़ा एवं नवीन नगर है धौलावीरा, जो गुजरात में है। और सबसे जो प्रारंभ में जो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था वह है मोहनजोदड़ो था। वस्तुएं जिस प्रकार चारों ओर फैली पड़ी थी उससे चन्हूदड़ो के निवासियों के मकान छोड़कर सहसा भागने के साक्ष्य मिलते हैं। यहाँ से चार पहियों वाली गाड़ी भी मिली है। चन्हूदड़ो की एक मिट्टी की मुद्रा पर तीन घड़ियालों तथा दो मछलियों का अंकन मिला है। यहाँ से एक वर्गाकार मुद्रा की छाप पर दो नग्न नारियों जो हाथ में एक एक ध्वज पकड़े हैं तथा ध्वजों के बीच से पीपल की पंक्तियां निकल रही हैं। यहाँ से मिली एक ईंट पर कुत्ते और बिल्ली के पंजों के निशान भी मिले हैं। साथ ही मिट्टी के मोर की एक आकृति भी मिली है।
अब देखिएगा चन्हूदड़ो से मिले महत्वपूर्ण साक्ष्य कौन से हैं जो अक्सर तय एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चन्हूदड़ो एकमात्र ऐसा पुरास्थल है जहां से वक्राकार ईंटें मिली हैं। तो ऐसा स्थल जहां से वक्राकार ईंटें मिली वो है चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो में किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है। यहाँ से मनके बनाने का कारखाना भी प्राप्त हुआ है। अब देखिएगा मनके क्या था, तो मनके एक प्रकार की गुड़िया थी जो सभी प्रकार की धातुओं और मिट्टी जैसे कि सेलखड़ी, सोना, चांदी, तांबा, कांसा आदि के मनके बनाए जाते थे। इनमें से भी सबसे ज़्यादा मनकों की संख्या सेलखड़ी के मनकों की है। चन्हूदड़ो एवं लोथल से मनके बनाने के कारखाने मिले हैं। दूसरे रूप में हम मनकों को ऐसे भी समझ सकते हैं कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता के जेवरात थे, जो लोग बाग जो गहना पहनते थे, उनको ही मनका कहा जाता था, ठीक है ना। और ये सेल खड़ी जो मिट्टी होती थी, सोना, ता, चांदी, तांबा, कांसा आदि से ये बने हुए होते थे। और यदि क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि भाई मनके हैं सिंधु घाटी सभ्यता जो मनके हैं वो सबसे ज़्यादा किससे बने हैं, तो वो हैं सेल खड़ी से। और चन्हूदड़ो लोथल ऐसे स्थल हैं जहाँ से मनके बनाने के कारखाने प्राप्त हुए हैं। और धन्यवाद स्टूडेंट्स, हमने इस वीडियो में चन्हूदड़ो के बारे में इम्पोर्टेंट चीज़ों के बारे में जाना। और ऐसे ही हमारे यूट्यूब चैनल से आप जुड़े रहें ताकि आपको नए नए वीडियोस मिल सके और WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से आप जुड़ें ताकि आपको नई नई पोस्ट, नए नए वीडियो प्राप्त हो सके। धन्यवाद।